अब अपन electron gain enthalpy की periodicity देखेंगे, एक period में क्या होता है, ग्रूप में क्या होता है, यह जानेंगे, तो सबसे पहले एक period की बात करें, as we move left to right in a period, size decreases, therefore electron gain enthalpy increases, जब भी बच्चों एक period में left to right जाते हैं, तो electron gain enthalpy भरती जाती है, size करता जाता है, अब याद रखेगा, किसी भी atom, किसी बी आइसोलेटिड गैसे सब करते हैं, उस समय जो energy increased होती है, that is called electron gain enthalpy, अब left to right move करें, तो size छोटा होता जा रहा है, तो नया आने वाले electron पे nucleus के attraction और जादा लएगा, और तेजी से जादा amount में energy release होगी, तो देखेगा ज़ा, मैंने लिए lithium, लिए boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine, एक period के लिए है, तो बच्चों बिल्कुल सही बात तो यह है, as we move left to right in a period, electron gain enthalpy increases with few breaks, with some breaks, ऐसे नहीं कि regularity बढ़ती जाती है, कहीं कहीं गड़बर भी हो जाती है, कैसे देखते हैं तरह, ध्यान दीजेगा बच्चों, इधर देखेगा तरह, यह order रहता है, electron gain enthalpy का, electron gain enthalpy, इस order में increase होती है, अब यहां पे, कहां कहां street breakers आ गए, है, carbon and nitrogen के बीच में, carbon का atomic number 6 है, nitrogen का 7 है, अब carbon का 6 है, तो 1s2, 2s2, 2p2, बच्चों, nitrogen का 7 है, 1s2, 2s2, 2p3, अब होनी जादा चलिए थी, electron gain enthalpy, nitrogen की, क्यों left to right जाना है, इसका size होता है, लेकिन, यार्टों की, electron gain enthalpy की value carbon से कम हो दाती है, ऐसा क्यों, nitrogen का 1968,аков limite, fem, क्यों,on grupos की value specify российממ wheelchair, जाना है, अब ये थी, US की 所以ście उलज से पनाती च्राइक सिवाट को ये स्पन हो जब इसमें एक्राइड करीजिए तो इसका इलेक्राइड कांफिएशन हो जाएगा 2s2 to 2b4 एड बिकम्स अनस्टेबल कांफिएशन तो फिर तो लेस्ट अमांट में अनर्जी रिलीज्ट होगी सब्सक्राइब करते हैं इसलिए कारवन के मेंबर्स की जादा होती है तो सिलीकन की जादा हो जाईगी फोसफरास से इसी त्रखाव बैलियूं मो बैलियूं का किये है केसे लित्याब का इलेक्ट्रोंक काउपिग्रेशन कीया 1s2 2s1 जबकि बेरीयं का किया 1s2 2s2 इसका भी full-fit configuration, फिल्म configuration है यह एक टो नहीं रेना चाहता फिल भी आपन जबस्ति देगे तो एक बीक्ट्रों काउपिग्रेशन बना देगा अंस्टेबल सा हो जाएगा इसकी एलेक्ट्रों एक्सेक्ट नहीं करना चाहता है और जब रस्ती देदें तो लेस्ट होती है जबकि लीथियम का तुब 1-2-2-1 क्टीशन है एक लेक्टों नहीं के पाग यह 2-2 फिल्ड फिल्फिल्ड कांफिॽरेशन कर लेता है थोड़ा सच्टेबल हो जाता है तो थोड़ा ज्यादा अमवन में दिक्ञार्वित कर देदा है तो लीथियम की इलेक्ट्रों ज्यादा हो जाएगी सिमिलरी सोडियम की ज्य इसलिए इनके लिए इलेक्टों ये इलेक्टों ये इलेक्टों गेम करना पसंद ही नहीं करते ये तो इलेक्टों त्यागनी की प्रॉपेटी रखते हैं में इस ही जो voting में प्रॉप कि प्रॉप की पात करेंगे इनके इन котором को पता है रहे की बात करेंगे और size increase होगा तो electron gain enthalpy घड़नी चाहिए, बात बिलकुत सही है और घड़ती भी है, as we move down the growth, size increases, due to the increase in the size, electron gain enthalpy decreases, electron gain enthalpy कम होगी, क्यों, size जैसे से बढ़ता आएगा, उसके nucleus का attraction अपने खुद के outermost shell के electron पे कम हो जाएगा, अब नया electron अगर add भी करेंगे, तो उस पर nucleus का attraction नहीं के बराबर होगा, तो बहुत कम quantity में energy release होगी, electron gain enthalpy घटे ही, लेकिन, क्या यहाँ पे भी कुछ exceptional case है, हाँ, देखते हैं, लेलिया पर ने, हैरोगल family लेली, fluorine, fluorine, bromine, iodine, अब एक रूप में उपर से नीचे चलने पर, electron gain enthalpy को घटना चाहिए था, electron gain enthalpy, electron gain enthalpy decreases, decreases, यह होना चाहिए तो होता भी है, लेकिन यहाँ पे भी एक exception है, यहाँ पे भी एक break है, वो between fluorine and chlorine है, कि जैसे अपन एक ग्रूप में उपर सी नीचाहती है, साही बढ़ता है, साही बढ़ता है, तो electron gain enthalpy घटेगी, लेकिन बच्चों, क्या होता है, तो fluorine की याद रखना है, आप फ्लोरीन से क very important है, अब ऐसा कैसी हो जाता है, तो कारण सुएगा बच्चों, तुम्हें पता है, अभी अपने second group के element लिखे थे, lithium, barium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine, ठीक है, तो जब second group में left to right भूप करते हैं, जब राइटेस्ट मोच यह fluorine रखा हुआ है, उपर से अपने group में भी सबसे top में रखा ह हुआ है, तो size में कुछ जरुवत से ज़्यादा छोटा है, जरुवत से ज़्यादा छोटा है, उससे क्या outcome ध्यान रखें, fluorine का atomic number 9 है, 1H2, 2H2, 2P5, इसके दो shell है, पहला shell यह दूसरा shell, पहले shell में 2 electron है, और दूसरे shell में 7 है, चुकि size में छोटा है, तो इसके जो outermose shell मे होने के लिए चला रहा है, incoming electron, तो चुकि flooring का size को जरुवत से ज़्यादा छोटा है, जो अपने group में भी top पे रखा है, और period में भी the brightest most रखा है, तो जरुवत से ज़्यादा होता है, तो बचो इसके outermose shell में, जो 7 electron से भूवी, पास-पास होंगे, पास-पास होंगे, तो incoming electron जो होगा, आने वाला नया electron जोगा, अगुंत की electron जोगा, incoming electron जोगा, इसके outermose shell के electrons को repel करेंगे, उसको आनि नए देंगे, रिपेल करेंगे, जब कि nucleus attract करेंगा, इसको आने देगा, आने वाले electron को attract करेंगा, पर यह repel करेंगे, तो इस repulsion को overcome, तो करने के लिए थोड़ी के लिए काफी energy यही बेज़ हो जाती है, ultimately nucleus attract करके इसको बिलाग तो लिता है अपने अंदर, लेकिन less amount में energy release होती है, तो याद रखेगा, chlorine के लिए क्या कहेंगे, कि fluorine का size को जरुवत से जादा च्यादा होता है, compact होता है, उसके outermost shell के electron का incoming electron पर repulsion लगता है, उस repulsion को overcome करने के लिए काफी energy महीं waste हो जाती है, इसलिए fluorine की electron गिन enthalpy कम होती है, या यह कहूं कि chlorine की जादा क्यों होती है, chlorine का size सूते बद होता है, fluorine की तुल्णा में थोड़ा बड़ा होता है, यह निकेंगे बहुत बड़ा होता है, कि जित्ता जादा बड़ा होता है, लेकिन याद रखे है फ्लोरीन के फुल्णा में क्लोरीन का साइज बढ़ा होता है कैसे यह क्लोरीन इक टोब चैसिक्स आउट्रमॉस शेल में सेवन है इसके अभी ठर्डर शेल है थोड़ा सा बढ़ा हो गया को इसके जो बिसेवन हैं थोड़े दूर दूर होगे अब इनकामिंग्विए यह रहा है इसमें अग्रोरीन के लिए तो चुकि प्लोरीन की तुद्श नहीं नहीं के बराबर करीन दिलσι फ्रीर नियग्वारा छालज़ा जता है मतलब का हुज़ आए कि क्लोरीन का साइज स्लिएलिटली बड़ा होंँ रहता है नहीं के बराबर इसलिए इसलिए इसकी इलक्रोलीन याँटम्ट से वेल्यूज़ ज़ादा होती है तो chlorine has highest electron gene enthalpy the whole predictable, chlorine की तो पूरी predictable में सबसे ज़्यादा electron gene enthalpy होती है, अब एक ऐसा ही example और है, ध्यान रखना है बच्चों, oxygen family का लिया, important है, बहुत आचुका एक्जाम में, oxygen, sulfur, serenium, tellium, polonium, यह लिया, polonium, हाला कि radio earth के बाई लिखती है, तो याद रखे, इसमें भी electron gene enthalpy, ग्रूप में ऊपर से नीचे चलने पर degrees होगी, degrees होती है, लेकिन क्या यही order होता है, तो क्या सबसे ज़्यादा oxygen की होती है, नहीं नहीं, तो इसमें क्या order होगा, oxygen का size जब से ज़्यादा छोटा हो जाता है, compact होता है, तो इसकी तो कम हो नीची, बिल्कुछ सही है, तो सबसे ज़्यादा है क्योंकि sulfur ही होती है, sulfur, अब बच्चे कहते है, सोचते है, क्लोरीन के बाद जैसे फ्लोरीन आ जाता था, वैसे oxygen आए जाना चाहिए, लेकिन नहीं बच्चों, sulfur के बाद सिलियम, फिर तैलोरियम, फिर पोलोनियम और ओक्सिलियम लास्ट में होता है, याद रखता है, इसमें oxygen का साइज जरुष से ज़्यादा होता है, इसलिए इसके आउटर पूस शेल के इलेक्ट्रोनों का रिपल्सन, incoming रेक्ट्रोन पर बहुत ज़्यादा लगता है, इसलिए oxygen की इल इलेक्ट्रोन गेन एंथल्पी याद रखेगा जरा, क्लोरीन की होती है, यह order होता है, यह डोनों very important है, जो अक्सर exams में आए हुए हैं, अब यह इसी इलेक्ट्रोन गेन एंथल्पी के आधार पे कुछ और applications को समझाया जा सकता है, वो कैसे ज्ञान दिएगा बच्चों, ज जारी बात, जर्णली क्या है, size के inversely proportional होती है, size के, electron affinity है, electron gain enthalpy किसके, size के inversely proportional होती है, size के, दूसरी important बात है, जिसके इलेक्ट्रोन गेन एंथल्पी के value जितनी ज़्यादा होगी, वो type आर्फुर oxidizing agent होगा, oxidizing agent होगा, जल्दी से electron accept करेगा, दूसरे को oxidize कर देगा, तो electron gain enthalpy is directly proportional to oxidizing property, oxidizing property, oxidizing property, ज्यान रखेगा, तीसरी खास बात है, बच्चों, electron gain enthalpy किसके ज़्यादा होगी, जिसके सामनत है, outermost shell में electron ज़्यादा हो, और तुम्हें तो पता है, if you move left to right in a period, the number of electrons in outermost shell increases, तो electron gain enthalpy, ज्याद रखे, outermost shell में number of electrons के directly proportional होती है, तो electron gain enthalpy, number of electrons, number of electrons in the outermost shell, in the outermost shell, in the outermost shell की directly proportional होती है, except noble gases, except noble gases, जिसके रिए electron gain enthalpy की value ज्यादा होगी, उसकी generally electron negativity वगरा भी ज्यादा होती है, ज्यादा होती है, तो ये अपने electron gain enthalpy, को थोड़ा सा देख लिया, ठीक है, अब अपन इसके बाद, आगे next enthalpy, पढ़ी है,